ओम शांति। मैं श्वेता सिंह, उपनिदेशक समाचार दूरदर्शन बिहार में पदस्थापित हूँ। 2011 बैच की आईआईएस ऑफिसर हूँ। पहली बार मैं brahmakumaris आई इधर सितंबर 21 को for the conference and really यहाँ आने के बाद मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा। जैसे पहले मैं रंगीन वस्त्र में आई थी, चारों तरफ मैंने इतनी सादगी देखी, इतना सुखमय वातावरण देखा। It reflected into me that after three days आज मैं खुद पूरे सफ़ेद में हूँ और मुझे अच्छा लग रहा है पहन करके पूरे वाइट में। It gives a complete cleanliness, एक पवित्रता, एक सादगी खुद में महसूस होती है अंदर। और यहाँ जो लगातार जब हमने राजयोग का सेशंस अटेंड किया, it was really nice experience in which आप खुद को है ना अंदर की तरफ इनवर्ड मूवमेंट आपका हो रहा है, थॉट का जो है वो अंदर की तरफ आप मुड़ रहे हैं। एंड यहाँ पर जो बताया गया परमात्मा से अपने आप को कनेक्ट करो, rather than asking someone outside. आप किसी और को खोजते हैं बातें करने के लिए, मगर यहाँ राजयोग में आप खुद के मन के राजा होते हैं और अपने आप को जब परमात्मा से योग लगाते हैं तो आप की स्थिरता बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जब से मैं brahmakumaris आई हूँ तब से आई रियलाइज कि apart from government even this organization is doing well for developing values in the among the people. क्योंकि गवर्नमेंट में स्कूल में होता क्या है कि हम लोग डेफिनेटली वैल्यू एडेड एजुकेशन दे रहे हैं, जितने भी गवर्नमेंट स्कूल हैं प्राइवेट स्कूल हैं हो रहे हैं। But apart Brahma Kumaris as an NGO, what I realise कि या वो जितने डॉक्टर्स को, इंजीनियर्स को, ब्यूरोक्रेट्स को हो, या फिर जैसे मीडिया पर्सन का भी कॉन्फ्रेंस हो रहा था, उसमें वो इनकलकेट करते हैं वैल्यूज़ को, जो वैल्यूज़ अभी कहें कि इतने आधुनिकता में उनका क्षरण होते जा रहा है। तो with these sessions what they are doing in the morning and day long वो सेशंस करते हैं, तो उसमें they are trying to inculcate these human values that have been lost through passage of time. मुझे ये बहुत अच्छी बात लगी कि जब हम अपने प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के इतने क्लटर्स में जो बेसिक वैल्यूज़ है उसको भूलते हैं, यहाँ पर आकर के जब इतने सारे लोग रहते हैं चारों तरफ एंड ऑल जो राजयोगी हैं, राजयोग कर रहे हैं, यू रियलाइज़ कि नहीं, आपको भी उन वैल्यूज़ को पकड़ना है, उनके साथ रहना है। You have to inculcate that good values in yourself, ताकि आप जब वापस जाते हैं इन योर गृहस्थ लाइफ तो आप एक अच्छा माहौल क्रिएट करते हैं। आप अपने ऑफिस में जाएंगे या अपने घर में रहेंगे, you definitely can do much better after realising with all the जो मॉरलिटी कहते हैं, जो हम लोग भूलते जा रहे हैं वैल्यूज़, उसको अपने में फिर से ग्रहण करने के बाद जब हम अपने घर वापस जाएंगे तो मुझे लगता है हम बेहतर इंसान के रूप में काम कर पाएंगे। ओम शांति।